भारत के सामने इंग्लैंड का बैजबॉल स्टाइल हुआ फेल। 1934 के बाद 2024 में अंग्रेजों को मिली सबसे बड़ी हार। रस्सी जल गई पर बल नहीं गया, घूमती पिच और बैजबॉल की लोटिया गुल, अब क्या करेंगे मैकुलम। इंग्लैंड के बैजबॉल तरीके पर लगा सवालिया निशान, करारी शिकस्त के बाद बचाव पक्ष में कही बड़ी बात। इंग्लैंड की अटैकिंग और जोश से भरी टेस्ट क्रिकेट स्टाइल यानी बैजबॉल की उस वक्त हवा निकल गई जब भारत ने राजकोट टेस्ट में उसे 434 रन से शिकस्त दे दी। 1934 के बाद से अंग्रेजों की ये सबसे बड़ी हार थी। जून 2022 में बैजबॉल स्टाइल अपनाने के बाद से इंग्लैंड ने एक भी टेस्ट सीरीज नहीं हारी है, मगर भारत में वो हार के मुहाने पर खड़ा है। बावजूद इसके English head coach Brendon McCullum अपनी टीम को अटैकिंग स्टाइल में ही बल्लेबाजी करवाना चाहते हैं। कप्तान बेन स्टोक्स और कोच ब्रेंडन मैकुलम की जुगलबंदी के बाद से इंग्लैंड ने 14 टेस्ट जीते हैं। कम से कम भारत के टर्निंग और स्पिन फ्रेंडली विकेट में ये स्टाइल फिलहाल कारगर साबित होता नजर नहीं आ रहा है। इंग्लैंड पांच मैच की सीरीज में पहला टेस्ट जीतने के बाद लगातार दो मैच हार चुकी है। खासतौर पर राजकोट में खेले गए तीसरे टेस्ट के तीसरे दिन जो रूट के आउट होने के बाद से इंग्लैंड की अटैकिंग बल्लेबाजी सवालों के घेरे में आ चुकी है। राजकोट टेस्ट के दौरान स्टेडियम में मौजूद रहे भारत के पूर्व बाएं हाथ के तेज गेंदबाज करसन घावरी का मानना है कि बैजबॉल इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में काम कर सकता है, लेकिन भारत में टर्निंग पिचों पर इससे खुद को ही नुकसान का खतरा है। घावरी ने टेस्ट क्रिकेट में रनों के लिए स्वभाव और ग्राफ्ट करने की क्षमता के महत्व पर जोर दिया, जो टर्निंग ट्रैक पर अटैकिंग स्टाइल के साथ संभव नहीं है। करसन घावरी ने बताया कि हैदराबाद में पहले टेस्ट में इंग्लैंड की जीत ने उन्हें अपनी खेल शैली में झूठा आत्मविश्वास दिया होगा। उन्होंने धैर्य और शॉट चयन की आवश्यकता पर जोर दिया। यशस्वी जायसवाल और सरफराज खान की बल्लेबाजी का उदाहरण दिया। घावरी ने बेन स्टोक्स के अति आत्मविश्वास से भरे शॉट चयन की भी आलोचना की, जिससे उनको आउट होना पड़ा। आपको बता दें कि भारी आलोचना के बावजूद बैजबॉल स्टाइल के स्पोर्ट्स में भी कमी नहीं है। इंग्लैंड के पूर्व बाएं हाथ के स्पिनर मोंटी पनेसर का मानना है कि इंग्लैंड को बैजबॉल का मनोरंजक और अटैकिंग स्टाइल जारी रखना चाहिए। हालांकि उन्होंने स्वीकार किया कि इस तरह की स्टाइल से भारी नुकसान हो सकता है। पनेसर ने टॉम हार्टली को छोड़कर इंग्लैंड के स्पिनरों की अनुभवहीनता की ओर भी इशारा किया, जिन्होंने अब तक सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया है। पनेसर ने स्वीकार किया कि भारत अब जानता है कि दबाव में भी इंग्लैंड को कैसे पछाड़ना है। आलोचना के जवाब में इंग्लैंड के कोच ब्रेंडन मैकुलम ने टीम की क्षमताओं और पिछले 18 महीनों में उनकी प्रगति पर विश्वास व्यक्त किया। उन्होंने बाहरी राय को रोकने और खिलाड़ियों की प्रतिभा को मैदान पर चमकने देने के महत्व पर जोर दिया। मैकुलम ने टेस्ट क्रिकेट को और अधिक मनोरंजक बनाने और मैच जीतने के लिए टीम के लक्ष्य पर भी प्रकाश डाला। न्यूजीलैंड के पूर्व कप्तान और इंग्लैंड के मौजूदा टेस्ट हेड कोच मैकुलम ने बीबीसी स्पोर्ट्स से कहा, हम पासा पलटेंगे और भारत को फिर से दबाव में लाने की कोशिश करेंगे। लोग अपनी राय रखने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन हम अपनी रणनीति पर कायम रहेंगे। हमें कुछ अवसरों पर असफलताओं से भी रूबरू होना पड़ेगा। वेल, इंग्लैंड की बैजबॉल स्टाइल को लेकर के आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।